Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Amarnath की गुफा श्रीनगर से करीब एक सौ पैंतालीस किलोमीटर की दूरी हिमालय पर्वत श्रेणियों में स्थित है। समुद्र तल से तीन हज़ार नौ सौ अठहत्तर मीटर की ऊंचाई पर स्थित यह गुफा एक सौ पचास फीट ऊंची और करीब नब्बे फीट लंबी है। amarnath यात्रा पर जाने के लिए दो रास्ते हैं, एक पहलगाम होकर जाता है और दूसरा सोनमर्ग बालटाल से जाता है। यानी देश भर के किसी भी क्षेत्र से पहले पहलगाम या बालटाल पहुंचना होता है, इसके बाद की यात्रा पैदल की जाती है। तो आओ जानते हैं कि amarnath यात्रा के रहस्य क्या है। amarnath गुफा के शिवलिंग को अमरेश्वर कहा जाता है। इसे बर्फानी कहना गलत है। यहाँ की यात्रा जुलाई माह में प्रारंभ होती है और यदि मौसम अच्छा हो तो अगस्त के पहले सप्ताह तक चलती है। हिंदू माह अनुसार आषाढ़ पूर्णिमा से प्रारंभ होती है यात्रा और पूरे सावन महीने तक चलती है। ऐसी मान्यता है कि भगवान शिव इस गुफा में पहले श्रावण मास की पूर्णिमा को आए थे, इसलिए उस दिन को amarnath की यात्रा को विशेष महत्व दिया जाता है। रक्षाबंधन की पूर्णिमा के दिन ही छड़ी मुबारक भी गुफा में बने हिम शिवलिंग के पास स्थापित कर दी जाती है। पहली चीज, कैसे बनता है शिवलिंग? गुफा की परिधि लगभग एक सौ पचास फुट है और इसमें ऊपर से बर्फ के पानी की बूंदें जगह जगह टपकती रहती है। यहीं पर सेंटर में एक ऐसी जगह है जिसमें टपकने वाले हिम बूंदों से लगभग दस फुट लंबा शिवलिंग बनता है। आश्चर्य की बात यही है कि यह शिवलिंग ठोस बर्फ का बना होता है, जबकि अन्य जगह टपकने वाले बूंदों से कच्ची बर्फ बनती है जो हाथ में लेते ही भुरभुरा जाती है। मूल amarnath शिवलिंग से कई फुट दूर गणेश, भैरव और पार्वती के वैसे ही अलग अलग हिमखंड बन जाते हैं। गुफा के सेंटर में पहले बर्फ का एक बुलबुला बनता है जो थोड़ा थोड़ा करके पंद्रह दिन तक रोजाना बढ़ता रहता है और दो गज से अधिक ऊंचा हो जाता है। चंद्रमा के घटने के साथ ही वह भी घटना शुरू कर देता है और जब चांद लुप्त हो जाता है तो शिवलिंग भी विलुप्त हो जाता है। चंद्र की कलाओं के साथ हिमलिंग बढ़ता है और उसी के साथ घटकर लुप्त हो जाता है। चंद्र का संबंध शिव से माना जाता है। ऐसा क्या है कि चंद्र का असर इस हिमलिंग पर ही गिरता है? अन्य गुफाएं भी हैं जहां बूंद बूंद पानी गिरता है, लेकिन वे सभी हिमलिंग का रूप क्यों नहीं ले पाते हैं? amarnath गुफा की तरफ कई गुफाएं हैं। अमरावती नदी के पथ पर आगे बढ़ते समय और भी कई छोटी बड़ी गुफाएं दिखाई देती है। वे सभी बर्फ से ढकी हैं और वह छत से बूंद बूंद पानी टपकता है, लेकिन वहाँ कोई शिवलिंग नहीं बनता है। दूसरा, क्या है इस गुफा का पौराणिक इतिहास? कश्मीर घाटी में राजा दक्ष और ऋषि कश्यप और उनके पुत्र का निवास स्थान था। पौराणिक मान्यता है कि एक बार कश्मीर की घाटी जलमग्न हो गई थी। उसने एक बड़ी झील का रूप ले लिया। तब ऋषि कश्यप ने इस जल को अनेक नदियों और छोटे छोटे जल स्रोतों के द्वारा बहा दिया। उसी समय भृगु ऋषि पवित्र हिमालय पर्वत की यात्रा के दौरान वहां से गुजरे।
तब जल स्तर कम होने पर हिमालय की पर्वत श्रृंखलाओं में सबसे पहले भृगु ऋषि ने amarnath की पवित्र गुफा और बर्फ के शिवलिंग को देखा। मान्यता है कि तब से ऐसी यह स्थान शिव आराधना और यात्रा का प्रमुख देव स्थान बन गया है, क्योंकि यहाँ भगवान शिव ने तपस्या की थी। तीसरी, गुफा की प्राचीनता के इतिहास प्रमाण। amarnath गुफा को पुरातत्व विभाग वाले पाँच हज़ार वर्ष पुराना मानते हैं, अर्थात महाभारत काल में यह गुफा थी। लेकिन उनका यह आकलन गलत हो सकता है, क्योंकि सवाल यह उठता है कि जब पाँच हज़ार वर्ष पूर्व गुफा थी तो उसके पूर्व क्या गुफा नहीं थी? हिमालय के प्राचीन पहाड़ियों को लाखों वर्ष पुराना माना जाता है, जिनमें कोई गुफा बनाई गई होगी तो हिमयुग के दौरान ही बनाई गई है, अर्थात आज से बारह से तेरह हजार वर्ष पूर्व। पुराण के अनुसार काशी में दर्शन से दस गुना, प्रयाग से सौ गुना और नैमिषारण्य से हजार गुना पुण्य देने वाले श्री बाबा अमरनाथ के दर्शन हैं और कैलाश को जाता है, वह मोक्ष पाता है। पुराण कब लिखे गए? कुछ महाकाल भारत में और कुछ बौद्ध काल में, तब पुराणों में इस तीर्थ का जिक्र है। amarnath यात्रा के प्राचीनतम इतिहास। वैसे तो amarnath की यात्रा महाभारत के काल से ही की जा रही है। बौद्ध काल में भी इस मार्ग पर यात्रा करने का प्रमाण मिलते हैं। इसके बाद ईसा पूर्व लिखी गई कल्हण की राजतरंगिणी तरंग द्वितीय में उल्लेख मिलता है। कश्मीर के राजा सामदीदत्त चौंतीस ईसा पूर्व यानी कि सत्रहवीं ईस्वी शिव के भक्त थे और वे पहलगाम के वनों में स्थित बर्फ के शिवलिंग की पूजा करते थे। इस उल्लेख से पता चलता है कि यह तीर्थ यात्रा करने का प्रचलन कितना पुराना है। बृंगेश संहिता, नीलमत पुराण, कल्हण की राजतरंगिणी आदि में amarnath तीर्थ का बराबर उल्लेख मिलता है। बृंगेश संहिता में कुछ महत्वपूर्ण स्थानों का उल्लेख है जहां तीर्थयात्रियों को amarnath गुफा की ओर जाते समय धार्मिक अनुष्ठान करने पड़ते हैं। उनमें अनंतन्या अनंतनाग, माछ भवन यानी कि मट्टन, गणेशपुर, मामल, चांदबड़ी, सुर रामनगर, शेषनाग, पंचतरंगिणी और अमरावती शामिल है। एक अंग्रेज लेखक लॉरेंस अपनी पुस्तक वैली ऑफ कश्मीर में लिखते हैं कि पहले मटन के कश्मीरी ब्राह्मण amarnath के तीर्थ यात्रा की यात्रा कराते थे। बाद में बटकुट में मालिकों ने यह जिम्मेदारी संभाल ली, क्योंकि मार्ग को बनाए रखना और गाइड के रूप में कार्य करनी उनकी जिम्मेदारी थी। इन्हें मौसम की जानकारी भी होती थी। आज भी चौथाई चढ़ावा इस मुसलमान गडरिये के वंशजों को मिलता है। पहलगांव का अर्थ होता है गडरिये का गाँव। जब आक्रामक हुआ तो चौदहवीं शताब्दी के मध्य से लगभग तीन सौ वर्ष की अवधि के लिए amarnath यात्रा बाधित कर दी गई। कश्मीर के शासकों में से एक था जैनालुद्दीन, उसने amarnath गुफा की यात्रा की थी। फिर अठारहवीं सदी में फिर से शुरू की गई। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से पंचानवे के दौरान आतंकी हमले की आशंका के चलते इस यात्रा को स्थगित कर दिया गया। यह बहुत ही गलत धारणा फैलाई गई है कि इस गुफा को पहली बार किसी मुस्लिम ने अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में खोज निकाला था। वह गुज्जर समाज का एक गडरिया था जिसे बूटा मालिक कहा जाता है। क्या गडरिया इतनी ऊंचाई पर जहां ऑक्सीजन नहीं है कि बराबर रहती है, वहां अपनी बकरियों को चराने ले गया था? स्थानीय इतिहासकार मानते हैं कि अठारह सौ उनहत्तर के ग्रीष्म काल में गुफा की फिर से खोज की गई और पवित्र गुफा की पहली औपचारिक तीर्थ यात्रा साल तीन साल बाद अठारह सौ बहत्तर में आयोजित की गई। इस तीर्थ यात्रा में मालिक भी साथ थे। स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ अंठानवे में आठ अगस्त को amarnath गुफा की यात्रा की थी और बाद में उन्होंने उल्लेख किया कि मैंने सोचा था कि बर्फ का या लिंग स्वयं शिव है। मैंने ऐसी सुंदर, इतनी प्रेरणादायक कोई चीज़ नहीं देखी और न ही किसी धार्मिक स्थल का इतना आनंद लिया आनंद लिया। चौथी, गुफा के दर्शन का महत्व क्या है? इस गुफा के महत्व इसलिए नहीं है कि यहाँ हम शिवलिंग का निर्माण होता है। यहाँ गुफा का महत्व इसलिए भी है कि इस गुफा में भगवान शिव ने अपनी पत्नी देवी पार्वती को अमरत्व का मंत्र सुनाया था और उन्होंने कई वर्ष रहकर यहाँ तपस्या की थी। तो एक शिव का एक प्रमुख और पवित्र स्थान है। शिव के पांच प्रमुख स्थान हैं: कैलाश पर्वत, amarnath, केदारनाथ, काशी और पशुपतिनाथ। दरअसल शास्त्रों के अनुसार इसी गुफा में भगवान शिव ने माता पार्वती को अमरत्व का रहस्य बताया था। माता पार्वती के साथ ही इस रहस्य को शोक तोता और दो कबूतरों ने भी सुन लिया था। यह शोक बाद में सुखदेव ऋषि के रूप में अमर हो गए, जबकि गुफा में आज भी कई श्रद्धालुओं को कबूतरों का एक जोड़ा दिखाई दे देता है। उनमें अमर पक्षी माना जाता है। भगवान शिव जब पार्वती को अमर कथा सुनाने ले जा रहे थे तो उन्होंने छोटे छोटे अनंत नागों को अनंतनाग में छोड़ा, माथे के चंदन को चंदनवाड़ी में उतारा, अन्य पिशुओं को पिशुटाप और गले के शेषनाग को शेषनाग नामक स्थल पर छोड़ा था। यह सभी स्थान अभी भी amarnath यात्रा के दौरान रास्ते में दिखाई देते हैं। पांचवा, पंडितों का कश्मीर। यहाँ भी जनश्रुति है कि मुगल काल में जब कश्मीरी पंडित का कत्लेआम किया जा रहा था तो यहाँ पंडितों ने amarnath के यहाँ प्रार्थना की थी। उस दौरान वहाँ से आकाशवाणी हुई थी कि आप सभी लोग सिख गुरु से मदद मांगने के लिए जाएं। संभवतः ये हरि गोविंद सिंह महाराज थे। उन्होंने पहले अर्जुन देवी थी देवजी थे। अर्जुन देव जी से लेकर गुरु गोविंद सिंह जी तक सभी गुरुओं ने मुगलिया आतंक से भारत की रक्षा कर उन्हें कश्मीर को बचाया था। दरअसल मध्यकाल में कश्मीर घाटी पर विदेशी, ईरानी और तुर्क आक्रमणों के चलते वहां अशांति और भय का वातावरण फैल गया था, जिसके चलते वहां से हिंदुओं ने पलायन कर दिया। पहलगांव को विदेशी मुस्लिम आक्रांताओं ने सबसे पहले इसलिए निशाना बनाया था क्योंकि इस गांव की ऐतिहासिकता और इसकी प्रसिद्धि इजराइल तक थी। भारतीय मान्यता अनुसार यहीं पर सर्वप्रथम यहूदियों का एक कबीला आकर बस गया था। इस हिल स्टेशन पर हिंदू और बौद्धों के कई मठ थे जहां लोग ध्यान करते थे। एक ऐसा शोध हुआ था इसी पहलगांव में ही मूसा और ईसा ने अपने जीवन के अंतिम दिन बिताए थे। बाद में उनको श्रीनगर के पास रोजबल में दफना दिया गया था। न्यूज़ रूम से अमेजिंग वर्ल्ड की report.
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.